गुरुद्यों आजकर आर्टिविशल इंटेलिजेंसी का तकनी की दोर में ज्यादा प्रभाव हो रहा है नडी पिरी के लोग गूगल पर किसी भी विशय का ज्यान अर्जित करते हैं जो इंटरनेट आपकी सोच के अनुसर परिणाम दे देता है जिसमें विवारिक्ता का पूर्णता अबाव रहता है कम्पीटर एक निर्जू चीज है पर उसमें विश्वाज ज्यादा करते हैं जो की एक आर्टिविशल इंटेलिजेंसी है क्रपय समाधान का देखें बात बिल्कुल सही, Artificial Intelligency का सबसे ज़्यादा दुस्परणाम ये हुआ है, कि उससे हमारी अपनी प्रतिभा कुंठित हो गई. मनुश्य जितना अधिक यंत्रों पर निर्भर हो जाता है, उसकी प्रतिभा उतनी कुंठित होने लगती है. आप अनभव कीजिएगा, जब तक आपके पास मुबाइल नहीं था, एक-एक वेक्तिकों सैंक्लों लोगों के नमबर याद रहते थे. जब से मुबाइल आ गया, आपने सब उसमें सेफ करना शुरू कर दिया, अब खुद का नमबर भी लोगों को याद नहीं रहता है. क्यों? ये बड़ी स्मश्चा है. तो यंत्रों पर निर्भरता, अपनी छमता को कुंठित करना है. गूगल एक अच्छा माध्यम है, जिससे हम बहुत सारी जानकारियां पा सकते हैं. लेकिन इससे हमारी जो अपनी खोजी वरित्ती हैं वो खतम हो गई. इससे हमारा सोच जो है वो सीमित हो गई. कुछ भी आगूगल में देख लो, कुछ भी वो आश में कर लो, तो हमारा जो स्वाइम का एफ़र्ट था, वो खतम हो गई. और दिनों दिन खतम होगा. तो इसके प्रड़ाम तो यह आने ही वाले हैं. इसलिए हमें चाहिए, कि हम अपनी नैसरगी की प्रतिभा को उदगाटित करें, और उसका उप्योग करें. हमारे माइन में अपार छमता है, यदि हम उसे एक्टिवेट करें, और उसका ठीक तरीके से दोहन करके उप्योग करें. अगर नहीं करेंगे तो प्रड़ाम कभी भी अच्छा नहीं आता है. इसलिए हमें इस आर्टिफिशिल दौर से अपने आपको बचाना चाहिए.